जय गुरु जी, जय गुरु जी संगत जी, जय गुरु जी। शुक्राना अनंतम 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 शुक्राना मेरे महाराज का, मेरे मालिक का, जो मुझे आज पहली बार यूट्यूब पे ये सत्संग की सेवा बख्शी। संगत जी, जब भी मैं किसी दूसरे संगत जी के यूट्यूब पे सत्संग सुनती थी तो मुझे बहुत बहुत मन करता था और मैं गुरु महाराज को बोलती थी कि गुरु महाराज मुझे भी एक सेवा बख्शिए, मुझे मेरे पर भी मेहर करिए कि मैं यूट्यूब पे अपना सत्संग शेयर कर पाऊँ। तो ये मौका मुझे, ये सेवा मुझे गुरु महाराज की कृपा से आज मिली। सुबह रितेश कौशिक अंकल का कॉल मैसेज आया व्हाट्सएप पे कि आंटी क्या आप गुरुजी के साथ जो आपकी जर्नी है उसको शेयर करना चाहेंगे, व्हाट्सएप पे अपना सत्संग शेयर करना चाहेंगे। तो संगत जी, मैं आप मानोगे नहीं कि जैसे गुरु महाराज ने मुझे इतनी बड़ी ब्लेसिंग, इतना बड़ा आशीर्वाद दिया, मैं बता नहीं सकती कि मैं आज कितना ब्लेस्ड फील कर रही हूँ कि मैं उनकी वड्याई में बोल सक बोल पा रही हूँ। उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि मैं उनकी वड्याई में बोल पाऊँ कुछ। संगत जी, वैसे तो गुरुजी के साथ जो हमारी जर्नी है वो हम नहीं जानते कि कितने जन्मों से हम गुरुजी के साथ जुड़े हुए हैं। संगत जी, हमें नहीं पता कि महाराज ने अपने हमें अपनी शरण में कब से लिया हुआ है, पर इस जन्म में जो मेरी गुरुजी के साथ संगत जी जर्नी शुरू हुई वो ट्वेंटी ट्वेंटी में शुरू हुई, जब मेरे मम्मा को ब्लड कैंसर था। संगत जी, मेरी छोटी सिस्टर है, उसकी जो जो उसकी फ्रेंड है, उसने हमें गुरुजी से जोड़ा था। तो उसने हमें बताया कि आप अपने मम्मा को बड़े मंदिर में लेके जाओ, वहाँ पे उनकी लाइफ ज़रूर ब्लेस होगी, गुरु महाराज उनको ज़रूर ब्लेस करेंगे। तो अ, संगत जी, उस टाइम कोविड पीरियड चल रहा था। कोविड पीरियड के करके हम मम्मा को बड़े मंदिर नहीं लेके जा पाए, क्योंकि उस टाइम बड़ा मंदिर बंद था बिकॉज़ ऑफ कोविड। तो उसके बाद उन्होंने हमें बोला कि आप अपने मम्मा को बोलिए कि जितना हो सकता है वो गुरुजी का मंत्र जाप करें। तो संगत जी, हमने मम्मा को बोला कि आप प्लीज़ जितना हो सके मम्मा आप मंत्र जाप करो, गुरु महाराज आपको ज़रूर ब्लेस करेंगे, आप ज़रूर ठीक हो जाओगे। उन्होंने बहुत मंत्र जाप करा, गुरु महाराज ने उनसे करवाया, जो गुरु जी की जो जो भी उन, उन गुरु जी ने उन पे कृपा थी, गुरु जी ने अपने साथ जोड़ा उनको। वो जब भी उनको थोड़ा एक साइड भी लेते थे तो भी संगत जी मम्मा हमेशा गुरु महाराज का मंत्र जाप किया करते थे। संगत जी, जिस हॉस्पिटल में हम मम्मा को लेके गए वो हॉस्पिटल भी गुरुजी के ही एक फॉलोअर का था, वो डॉक्टर भी गुरुजी का ही फॉलोअर था। तो उस हॉस्पिटल में गुरुजी ने, जिस उस हॉस्पिटल का नाम हमने संगत जी कभी भी नहीं सुना था, और आप देखिए कि गुरुजी ने मम्मा को उसी हॉस्पिटल में रखा जहाँ पे वो गुरुजी का खुद का ही समझ लीजिए कि जो उनका फॉलोअर है तो गुरुजी की संगत ही है वो। तो वहाँ पे गुरुजी उनको लेके गए। संगत जी, तीन दिन मम्मा वहाँ पे रहे, उसके बाद फोर्थ डे में मम्मा की तबीयत एकदम से अचानक ख़राब हो गई और वो हमें छोड़ के चले गए। संगत जी, उनके जाने के बाद संगत जी मैं इतना टूट गई, इतना टूट गई, जैसे मेरा फेथ डगमगा गया, क्योंकि नई नई जुड़ी थी तो पता भी नहीं था कि महाराज की महिमा क्या है। वो जो करते हैं हमारी भलाई के लिए ही करते हैं। संगत जी मुझे नहीं पता था इस चीज़ का। हम लोग कहते हैं ना इंसानी दिमाग मूर्ख हैं कि हम लोग सोचते हैं कि महाराज ने ऐसे कर दिया, क्यों कर दिया, हम क्वेश्चन करने लग जाते हैं, पर हमें नहीं पता कि इस चीज़ के पीछे हमारी या हमारे अपनों की क्या भलाई है। संगत जी मैंने गुरुजी को बोला कि गुरुजी आपने मेरे साथ ऐसे क्यों किया, मम्मा के साथ ऐसा क्यों किया, आप तो लाइफ भी दे देते हो, आप तो लाइफ बढ़ा देते हो, आपने मेरे मम्मा को आप क्यों ले गए गुरुजी। तो गु-, संगत जी ऐसे ही थोड़ा सा मैं गुरुजी से दूर हो गई उस टाइम इस करके कि गुरुजी ने मेरे मम्मा को लाइफ ब्लेस नहीं करी। धीरे धीरे संगत जी मेरा फिर से गुरुजी ने मुझे अपने साथ जोड़ा। मैंने यूट्यूब पे सत्संग सुनने शुरू करे। मैं गुरुजी से हमेशा पूछती थी कि गुरुजी ऐसे क्यों हो गया, ऐसे क्यों हुआ, मम्मा क्यों चले गए, आप तो लाइफ भी ब्लेस करते हो। एक बार मैं यूट्यूब पे सत्संग सुन, सुन रही थी संगत जी, तो सत्संग भी गुरुजी मुझे वही सुनवाते थे जो इसी चीज़ से रिलेटेड थे। मैंने एक आंटी का सत्संग सुना, उन आंटी ने बताया कि उनके मदर को भी सेम मम्मा वाली प्रॉब्लम थी, कैंसर था। तो वो कहते कि मतलब डॉक्टर्स ने उनको जवाब दे दिया, वो कहते कि आप उनको घर ले जाओ। तो संगत जी वो आंटी कहते कि हम मम्मा को घर ले आए। तो कहते जब हम घर लेके आए तो कुछ टाइम मम्मा सही रहे और उसके बाद वो हमें छोड़ के चले गए। तो कहते कि मेरा विश्वास मतलब डगमगा गया। मैंने गुरुजी महाराज को बोला कि महाराज आप तो लाइफ ब्लेस करते हो, तो क्यों मेरे मम्मा चले गए। संगत जी वो आंटी कहते जब मैंने गुरुजी को बोला, गुरुजी से पूछा, तो गुरुजी ने जवाब दिया। गुरुजी कहते कि ਜੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਬਚਾ ਵੀ ਲੈਂਦਾ ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਬਹੁਤ ਕਸ਼ਟ ਸੀ। तो संगत जी वो कहते कि गुरुजी ने बोला कि ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਅਗਲੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਰੇ ਕਰਮ कार्मिक अकाउंट क्लियर करके ਇਹਨੂੰ ਮੁਕਤੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। संगत जी वो सत्संग सुन के मैं बहुत रोई, बहुत रोई। मुझे मेरे सवालों के आंसर्स गुरुजी ने दिए। मुझे पता चला कि सेम जो मम्मा के साथ हुआ वो भी शायद गुरुजी ने उनके सारे कार्मिक अकाउंट जो थे वो क्लियर करके उनको अपनी शरण में ले लिया है। और अगर वो होते तो पता नहीं कौन सी प्रॉब्लम में होते या कितने दुख में होते। इस वजह से उनका जो भी गुरुजी को सही लगा उन्होंने किया। और गुरुजी ने इतना ब्लेस किया मम्मा को, इतना ब्लेस करा संगत जी कि मम्मा को उन्होंने कोई कष्ट नहीं होने दिया। मम्मा की एक भी कीमोथेरेपी नहीं होने दी गुरु महाराज ने। जितना टाइम मम्मा रहे, जितना टाइम संगत जी मम्मा रहे, उनको कोई गुरुजी ने एक सुई जितनी भी पेन नहीं होने दी संगत जी। इस सत्संग के बाद गुरुजी के साथ, गुरुजी ने मेरे को अपने साथ इतना जोड़ा संगत जी, इतना विश्वास मेरा धीरे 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 गुरु महाराज में बनता गया, इतना बनता गया। मैं यूट्यूब पे सत्संग सुनने लगी, मुझे गुरुजी के बारे में पता चला, उनकी महिमा के बारे में पता चला।
कि जो गुरु महाराज करते हैं उसके पीछे हमारी और हमारे अपनों की भलाई ही होती है। जब हम गुरु जी के साथ जुड़ जाते हैं संगत जी, तो हमारा एक एक पल, एक एक सेकंड गुरु महाराज की मर्ज़ी से ही चलता है। गुरु महाराज की मर्ज़ी के बिना कुछ भी नहीं होता। हम लोग तो कुछ है ही नहीं संगत जी, कुछ भी नहीं है। हम लोग जो करते हैं गुरु महाराज ही करते हैं। संगत जी आ, मैं एक, एक आपसे प्रार्थना करना चाहूँगी कि आज मेरा फर्स्ट सत्संग है, तो प्लीज़ मैं अगर बोलने में मेरे से कोई गलती हो गई हो या प्लीज़ कुछ डिस्टर्बेंस हो रही हो तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। आज पता नहीं गुरुजी <laughs> परीक्षा ही ले रहे हैं, मैं फ़र्स्ट टाइम बोल रही हूँ, तो मतलब जो भी है तो मुझे माफ़ कीजिएगा संगत जी। संगत जी इसके बाद क्या हुआ कि कुछ टाइम बाद एक्चुअली मेरी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स आई, बहुत कुछ आया। महाराज को पता था कि मेरी ज़िंदगी में ये प्रॉब्लम्स आएंगी, उन्होंने उन वो प्रॉब्लम्स तो आई, ये नहीं कि हम महाराज के साथ, गुरु जी के साथ, भगवान के साथ जब जुड़ते हैं तो हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स नहीं आती। संगत जी प्रॉब्लम्स तो आती ही हैं, क्योंकि प्रॉब्लम जो हमारे कर्म हैं वो कर्म भी तो महाराज ने कटाने हैं ना किसी ना किसी तरीके, वो कर्म भी तो उन्होंने क्लियर करने हैं ना गुरु महाराज ने। संगत जी इतनी गलतियाँ इत करने, इतनी गलतियों, इतनी मतलब भूल चूक के बाद एक पेरेंट्स जो होते हैं वो भी कई बार अपने बच्चे को किसी तकलीफ़ की, किसी गलती के लिए माफ़ नहीं कर पाते, पर हमारे गुरु महाराज संगत जी इतने प्यारे हैं, इतने प्यारे हैं संगत जी कि वो हमारी हर गलती को माफ़ करते हैं, हमें गले लगाते हैं। संगत जी गुरु महाराज ने ऐसी व्यवस्था करी, ऐसी व्यवस्था करी कि कभी कोई दिक्कत, कभी कोई परेशानी, कभी कोई कमी उन्होंने संगत जी होने ही नहीं दी, कभी नहीं होने दी। संगत जी मैं आपको अपने बेटे का सत्संग शेयर करती हूँ। संगत जी एक बार एक्चुअली मैं जॉब पे गई थी, मेरा फर्स्ट डे था जॉब का, तो मेरा बेटा पीछे घर पे ना अकेला था। तो जब मैं शाम को वापस आई जॉब से तो मैंने देखा कि घर में, पूरे घर में गैस की स्मेल ही स्मेल, स्मेल ही स्मेल भरी पड़ी थी। मैंने बेटे को बोला, मैंने कहा बेटा ये आपने क्या किया है, कोई कुछ आपने मतलब कोई बटन ऑन कर दिया था गैस का जो इतनी स्मेल घर में भरी पड़ी है, ये क्या किया आपने? संगत जी वो बोला कि मम्मा मैंने तो कुछ भी नहीं किया, मुझे खुद आ रही थी तो मैंने कहता नीचे से सिलेंडर को ऑफ कर दिया। तो मैंने कहा कि हो सकता है कि बच्चा है उसको ना पता हो, लगा हो कोई उसने बटन ऑन करके रख दिया हो, तो ये सोचा वो चला, ये बात आई गई हो गई। तो संगत जी थोड़ी देर हाफ एन आवर बाद मैं किचन में गई तो मैंने क्या देखा कि पीछे से मतलब जो गैस है उसकी जो पाइप है वो बिल्कुल एंड पे आई हुई थी, बिल्कुल एंड पे। संगत जी मैं, मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि महाराज ने कितनी बड़ी लाइफ ब्लेस की है बच्चे को, कितना महाराज ने कृपा करी कि उसकी लाइफ ब्लेस करी, उसको बचा लिया। संगत जी अगर उसने मतलब कॉफ़ी बनाई अपने लिए, गैस पे काम किया, अगर कुछ भी हो सकता था, कुछ भी हो सकता था संगत जी। मैं सोच सोच के इतना महाराज को मतलब इतना मैंने महाराज के आगे शुक्राना किया कि महाराज इतना शुक्राना, आपने मेरे बच्चे की लाइफ को ब्लेस किया, उसको बचाया, उसको इसके लिए देना नहीं दे सकती महाराज का। संगत जी उसके बाद मैं अपनी बेटी का एक सत्संग शेयर करूंगी। संगत जी मेरी बेटी जो है वो ऑस्ट्रेलिया में है, sixteenth of sixteenth of August को वो गई थी यहाँ से। तो संगत जी इसका भी बहुत बड़ा सत्संग है। जब मेरी बेटी का वीज़ा नहीं आ रहा था संगत जी तो हम बहुत परेशान थे, बहुत परेशान थे कि पता नहीं क्या हुआ कि वीज़ा नहीं आ रहा है, क्या है। मैंने गुरु महाराज के आगे प्रेयर कर, करी कि गुरु महाराज जी प्लीज़ उसका वीज़ा आ जाए, पता नहीं क्या हुआ उसका वीज़ा नहीं आ रहा। संगत जी वो ना स्कूल में, एक स्कूल में ना टीचिंग करती करती थी, तो वो जब स्कूल में गई ना तो एक छोटा सा बच्चा उसकी क्लास का, जो जिसको स्कूल में तो किसी को भी उसके किसी के साथ भी बेटी ने बात नहीं करी कि उसकी फ़ाइल लगी हुई है बाहर की या उसने अप्लाई किया हुआ है। छोटा सा बच्चा एकदम से उठ के बोलता है, कहता है कि मैम आप सिक्सटीन को यहाँ से जा रहे हो। संगत जी <laughs> गुरु महाराज की कृपा देखिए कि गुरु महाराज ने खुद ही उस बच्चे के रूप में आकर उसको डेट दे दी कि हाँ तो सिक्सटीन को यहाँ से चली जाएगी। संगत जी तो मेरी बेटी ने मुझे आके बताया, मैंने उसको बोला कि बेटा देखते को गुरुजी ने ना डेट दे दी, तू चिंता मत कर, तेरा काम उसी तरीके को होगा। संगत जी उसके बाद दो तीन दिन बाद एजेंट का कॉल आया, उसका वीज़ा आ गया, महाराज की बहुत कृपा हुई, उसका वीज़ा आ गया। उसके बाद संगत जी वो हमें एजेंट बोला कि एटीन्थ की फ़्लाइट मैं कर रहा हूँ। तो मैंने गुरुजी को बोला, मैंने कहा गुरुजी आपने तो सिक्सटीन डेट दी थी कि ये तो एटीन्थ बोल रहा है। तो कहते हैं ना कि <laughs> दिमाग अपना जितना मर्जी लगा लें संगत जी, गुरुजी ने जो करना है, उन्होंने जिस डेट पे जिस चीज़ को करवाना है उन्होंने वो करवाना ही है। तो संगत जी वो सिक्सटीन्थ को ही गई, सिक्सटीन को ही मेरी बेटी गई। अब इसका भी बहुत बड़ा सत्संग है संगत जी। सिक्सटीन को जब वो गई उसके बाद कुछ मंथ, मतलब दो मंथ्स के बाद ना, मेरे को नहीं पता था कि गुरुजी की जो ब्लेस्ड डेट है सेवन है, तो सिक्स प्लस वन सेवन हुई। तो एक बार मैं सत्संग सुन रही थी यूट्यूब पे संगत जी, तो मतलब वहाँ पे एक आंटी ने बोला कि ऐसे मतलब मेरी जो सीट है वो सिक्सटीन को मेरे को मिली, कहते हैं सिक्सटीन गुरु जी की ब्लेस्ड डेट है सिक्स प्लस वन सेवन। तो मैंने, मेरे माइंड में एकदम स्ट्रक हुआ कि मेरी बेटी भी तो सिक्सटीन्थ को गई थी, तो गुरु महाराज की कितनी मेहर है, कितना शुक्राना है महाराज का कि हमें उन चीज़ों का पता ही नहीं है संगत जी कि गुरु जी ने हमें कितना ब्लेस किया हुआ है, कितना ब्लेस। संगत जी कई बार तो ऐसे ऐसे तूफ़ान होते हैं जो हमें पता ही नहीं होता और गुरु महाराज उन तूफ़ानों को हमारे तक पहुंचने ही नहीं देते संगत जी, वो पहुंचने से पहले ही उन तूफ़ानों को मोड़ देते हैं। संगत जी मैं आपको यही बोलूँगी मेरा ये पहला सत्संग है संगत जी, तो मुझे थोड़ा घबराहट भी हो रही है कि मैं, मेरे मुंह से कुछ गलत नहीं निकल जाए। संगत जी मैं आप सबको यही बोलूँगी कि प्लीज़ जो भी हो जाए, जितनी जैसी स्थिति भी हो, परिस्थिति जैसी मर्जी हो, पर गुरु जी के ऊपर से विश्वास अपना कभी मत डगमगाने दीजिएगा। क्योंकि संगत जी हम लोगों को नहीं पता कि हम लोगों के लिए क्या सही है और क्या गलत है। ये महाराज ही जानते हैं कि हम लोगों के लिए सही क्या है और गलत क्या है। महाराज को पता है कि हमारी लाइफ में क्या प्रॉब्लम्स आने वाली हैं और उन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन कैसे करना है, उनका सॉल्यूशन कैसे देना है, वो उन्होंने पहले ही प्लान करके रखा हुआ है। संगत जी जब से गुरुजी ने अपने साथ जोड़ा है, मैं तो ये सोचती हूँ कि जो गुरुजी से जुड़ने से पहले मेरी लाइफ थी वो तो समझ लीजिए जैसे एक नरक ही था, एक नरक ही भोगा है। पर जब से गुरु महाराज ने अपने साथ जोड़ा है संगत जी, बहुत चेंज करा है, बहुत चेंज करा है लाइफ में। इतना चेंज करा है कि मैं आपको बता नहीं सकती। गुरुजी के साथ जुड़ने के बाद संगत जी अब कंप्लेंट तो ख़त्म ही हो गई है, जैसे कंप्लेंट तो होता ही नहीं है। हाँ, गुरुजी के साथ डिस्कशन करती हूँ, अपनी हर एक प्रॉब्लम का डिस्कशन करती हूँ कि गुरुजी ऐसे हो गया, गुरुजी आप देखो कैसे करना है। पर गुरुजी को ये नहीं बोलती कि गुरुजी क्यों हुआ, कैसे, आपने क्यों कर दिया। क्योंकि संगत जी हम लोगों की तो इतनी, हम लोगों की इतनी औकात ही नहीं है कि हम गुरुजी को क्वेश्चन कर सकें कि गुरुजी आपने क्यों किया। महाराज को पता है कि हमारे लिए क्या सही है संगत जी, क्या गलत है। हम लोगों को नहीं पता कि हमारे लिए क्या सही है क्या गलत है। वो तो महाराज अपने आप ही सारी व्यवस्था ऐसी कर देते हैं कि अगर कोई प्रॉब्लम आ भी जाती है ना संगत जी, तो उसका सोल्यूशन भी महाराज हमें दे देते हैं, उस चीज़ का सोल्यूशन भी हमें देते हैं कि ये प्रॉब्लम आई है तो इसका सोल्यूशन ऐसे होगा। और हमें पता भी नहीं चलता कि प्रॉब्लम आई कब और कब ख़त्म हो गई। कई बार तो संगत जी ऐसी, ऐसे होता है कि प्रॉब्लम्स आती हैं और अपने आप वैनिश हो जाती हैं, पता ही नहीं लगता वो आई कब और चली कब गई। तो संगत जी मैं आप लोगों से एक यही अरदास, मतलब यही मैं रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी प्रॉब्लम को गुरु जी से शेयर कीजिए, क्योंकि अगर हम किसी और के साथ शेयर करेंगे ना संगत जी, तो हमें सिर्फ को, कोई हमें सोल्यूशन नहीं देगा। हाँ, हमारी सब लोग प्रॉब्लम सुनेंगे, हमें थोड़ा बहुत सिंपैथी दे देंगे, पर जो हमारे गुरु जी हैं वो प्रैक्टिकल गुरु हैं संगत जी, प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं। वो कभी भी हमें गिरने नहीं देते, किसी भी कठिन परिस्थिति में, स्थिति में हम हमेशा हमारे साथ रहते हैं। हम रोते हैं तो भी उनकी ब्लेसिंग होती है, हम हंसते हैं तो भी उनकी ब्लेसिंग होती है। पर वो जो भी करते हैं संगत जी, अपने बच्चों की भलाई के लिए ही करते हैं। सो संगत जी ज़्यादा से ज़्यादा फेथ अपना गुरु जी में बढ़ाइए, हर एक बात अपनी उन महाराज के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि संगत जी वो सोल्यूशन देते हैं, वो सलाह नहीं देते, वो साथ देते हैं संगत जी। संगत जी।
मैं यहीं पे आ, मतलब अपना जो वाणी है उनको उसको विश्राम देती हूँ। संगत जी अगर कोई किसी भी तरह की मुझसे गलती हो गई हो, ये मेरा पहला सत्संग है, प्लीज़ मैं माफ़ी मांगती हूँ, गुरुजी से माफ़ी मांगती हूँ, संगत जी आपसे माफ़ी मांगती हूँ, प्लीज़ मेरी भूल चूक माफ़ कर दीजिएगा। अगर कुछ भी गलती हुई हो तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा संगत जी। संगत जी एक भजन सेवा देना चाहती थी, एक जो मन में भाव आ रहा था, मैं एक भजन सुनाना चाहती हूँ, तो उसके बाद मैं गुरुजी से आज्ञा लेके विश्राम दूंगी अपनी वाणी को। छाए काली घटाएं तो क्या, उनके आंचल के नीचे हूँ मैं, आगे आगे वो चलते मेरे, अपने गुरुजी के पीछे हूँ मैं, उसने थामा मेरा हाथ है, फिर डरने की क्या बात है। मेरे गुरुजी मेरे साथ हैं, फिर डरने की क्या बात है। क्यों तू भटके यहाँ से वहाँ, इनके चरणों में आ बैठना। क्यों तू भटके यहाँ से वहाँ, इनके चरणों में आ बैठना। छोड़ दुनिया के नाते सभी, गुरुजी से तू नाता बना, वो कराते मुलाकात हैं। मेरे गुरुजी की क्या बात है, मेरे गुरुजी मेरे साथ हैं, फिर डरने की क्या बात है। शुक्राना संगत जी, बहुत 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 शुक्राना। अगर कोई गलती हो गई हो तो मैं दिल से माफ़ी मांगती हूँ। शुक्राना शुक्राना रितेश कौशिक अंकल जी, जो आपने मुझे ये प्लेटफॉर्म दिया और मैं अपना सत्संग शेयर कर पाई। बहुत बहुत शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।